देसी कलाकार यही हमारा मकसद होता है कि उनकी कहानी आप तक पहुचा है उन्हें कही न कहीं प्रमोट करें और उनसे आपको रूबरू करा है स्टेज पर तो हम लोग उनको कही बार देखते हैं लेकिन परसनली जानने का मोगा जो है वो बहुत कम बार मिलता है और मेरा सौबाग यह है कि मैं सब लोगों से रूबरू होता हूँ और उनकी कहानी आप तक पहुचाता हूँ तो ऐसा ही एक मेरा बहुत ही खास दोस्त है हमारे नाकपूर के इस कलाक शेत्र में जो बहुत अच्छा गाना गाते हैं कई सारे बड़े-बड़े लोगों के साथ स्टेज कर शेयर कर चुके और सबसे खास बात वह नाकपूर से बिलॉंग नहीं करते हैं वह चंद्रपूर डिस्ट्रिक्ट से बिलॉंग करते हैं नाकपूर में पड़ाई लिखाई के लिए आए थे लेकिन फिर पता नहीं कैसे के आचानक से सिंगर बन गए जिंदगी का कारवा आगे बढ़ता गया और आज उनकी पूरी फैमिली नाकपूर में ही सेट हो गए तो ऐसे हमारे समित हमारे साथ है तो समित बहुत-बहुत स इक मैना लग गया मेरे को इसको फ्लोर पे लाने के लिए इंटर्वी लाने के लिए तो बाकी सब लोग कितने भी दूर के क्यों नहुत जल्दी आ जाते तो पास आले इतने नाटक करतें तैंक्यूँ सो मच मैं बोलू है कि आखिरकार हमने इसको पकड़ी लिया और आज ब जोख था और धीरे धीरे बच्पन में ऐसा होता है कि पिता जी भी उसी फिल्ड से थे फैमिली बैग्राउंड भी थोड़ा सा म्यूजिकली था तो पिता जी मुझे लेकर जाते थे अपने साथ में और कई स्टेश्चों में लेकर जाते थे मगर मुझे चांस नहीं मिलता था तो फिर घरवालों को थोड़ा लगता था कि हमारे बच्चों को कही एक चांस मिलना चाहिए तो पपा के ऑफिस में पपा गवर्मन्ट सर्वंट थे बेसेनल में तो उनके ऑफिस में एरली एक एन्वल फंक्शन होता था तो वहाँ से मेरी जरनी स्टार्ट हुई उनके मेरा पड़ाव चला तो उस दोरान मेरे एक दोस्त है जिनके साथ मेरा काफी गहरा संबंद है जिनके वज़े से मैं म्यूजिक फिल्ड में आया ऐसे ही हमारे मेरे चंदरपूर से बहुत अच्छे दोस्त है मिस्टर अरजुन सिंग धुन्ना जिने हम प्यार से सनी भया करक बरकरार है और उनी के वज़े से आज मैं एक स्टेज पर खड़ा हूँ तो उनी के वज़े से हूँ क्योंकि उन्होंने मुझे काफी सारा सपोर्ट किया कि तू कर सकता है वो बेसिकली तबला और डोलक प्ले करते थे तो वो डोलक प्ले करते थे और मुझे बोलते थे तू तो गा सकता है तो ऐसी करते करते उन्हें सपोर्ट करते गए फिर उन्होंने मुझे आगे बढ़ाया स्टेज तक लेके आए और फिर चंद्रपूर से एक ऐसा मुकाम आया कि जब मुझे ऐसा लगा कि कई इस दौरान मेरी पढ़ाई थोड़े रुख चुकी थी घरवाल उसके बाद मैंने सोचा कि नाकपूर चले जाए अपने आगे की पढ़ाई पूरी करें नाकपूर आया जब नाकपूर आया तो मुझे नाकपूर का खुज भी नहीं पता था एक चोटे से धरम पेट से मेरी शुरुवात हुई और करते-करते जब मैंने कॉले स्टार्ट क और क्यूकि कहते कि मैंनत का फल मैंनत करते जाओ मैंनत का फल आगे मिलेगा ज़रूरुर तो वह ही मैं करते कि उनलों के साथ शोज करते गया तकरिबन लॉर्ज लूइस करकी जो है अमारे नाकपूर के बड़ी प्यारे से कलाकार है औरकेस्ट्र म्यूजिक स्टार उनका ए प्राइवेट पार्टीज हो और क्या कहते हैं नौराथर के शोज हो एंपी तक गए उनके साथ काफी सारे दूदुर जाके हमने शोज किये तो एक जो उनके साथ शोज करने का जो एक्सपिरेंस था वह आज कही न कहीं मुझे बहुत काम आता है तो ऐसी है हमारे स्मित की कहानी मैं कहूंगा कि चंद्रपूर से शुरू हुए और सनी भाई का बहुत धन्यवाद देना चाहोगे तुम कि आज तुम इस मुकाम पर पहुंच गया नाकपूर जब आये तो वह क कि कहीं न कहीं एक जो आर्टीस के अंदर एक जो कहते कीड़ा होता है वह मेरा चूप नहीं पाया है मैं यहां सी चंद्रपूर जाता शोस करने जाता था बट मुझे ऐसा लगा कि मुझे नाकपूर में कहीं स्ट्रेगल करना चाहिए तो फिर मैंने काफी सारे लोगों से ब बनाती कैसे हूँ अरे यार जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहुंच ही जाता है सुरुची मसाले खाने में हो रुची तो घर लाइए सुरुची अपने सपनों के उडान भरने के इच्छा तो हर किसी की होती है पर पंग भी तो मस्बूद होने चीए जो देखता है फ्लाइवी एविएशन अकाडमी एक ऐसा इंस्सिटीट है जहां पर एरलाइन एरपोर्ट होस्पिटालिटी और टूरिजम मैंजमेंट साथ ही यहां campus interview, guidance by industry expert, practical training at airport, expert faculty, personal grooming जैसे कई सारे benefits आप पास सकने हैं फ्लाइवील एविएशन अकाडमी, one degree, three job opportunities फ्लाइवील एविएशन अकाडमी, gives you a degree or diploma with a job फ्लाइवील एविएशन अकाडमी, 365 गानी नगर, LAD College Square, beside करनाट का बैंक नागपुर तो ऐसा कहना गलत नहीं होगा कि सनी भाई ने आपको चंदरपूर से नागपुर लाने के लिए प्रेडित किया शुरुवाती दोर में जब हम स्ट्रगल कर रहे होते हैं मैं कहूंगा कि या फिर मेहनत कर रहे होते हैं सिग्रत तो बहुत सारे लोगों का सपोर्ट हमें हो चाहिए होता तो वो कौन से लोग थे नागपुर में जुने ने आपको सपोर्ट की सहरा दिया मैं कहूंगा जब चंदरपुर से जन्नी स्टार्ट हुई नागपुर में आया तो देड़ से दो साल तो मैं पुरा ब्लैंक था क्यूंकि नागपुर मुझे जाहतर पता नहीं था और आज जो नागपुर मुझे पता है वो सबसे आदब शोस करने के बाद ही मुझे नागपुर पता च स्मित हमारी एक्जाम है तो यह सेंटर कहां पर मुझे बताओ तो मुझे पोस्टमैन के भी हम मेरे दोस लोग बुलाते है क्योंकि मेरे साथ हम लोग तकरीबन मैं धरमपेट में रहता था तकरीबन हम साथ से आट लोग रहते थे और आज हर कोई अपने अपने शेत्रम में कोई जॉब कर रहा है कोई बिजनेस कर रहा है मैं मुझीक फिल्ड में हूँ कोई अच्छे-च्छे कोई डॉक्टर बन गए कोई बॉमवे में सेटल हो गए कोई क्लासवन ऑफिसर्स बन गए तो जो हमारा जो ग्रूप था हम साथ में रहते थे और उस दोरान मुझे मेरी पढ़ाई जो शुरू थी मैंने ग्रैजुएशन कंप्लेट किया अन्ना साइब तिरपोडे कॉलिज से अन्ना साइब गुंडियार कॉलिज से और मेरा उसके बाद मैंने मेरा MBA कंप्लेट किया इस दोरान जो मुझे सबस्यादा सपोर्ट मिला है म्यूजिक का सपोर्ट मिला है फैमिली से तो सपोर्ट था ही मगर जातर मुझे जो सपोर्ट मिला वो इस म्यूजिक फिल्ट से मिला रात भर शोस करके आते थे थे मॉर्निंग में एक्जाम देने जाते थे थे ऐसा कर करक कि और इस दोरान जो कॉलेज में जो मुझे सपोर्ट मिला वह मुझे मिला जो हमारे नाकपुर के बड़ी अच्छे कलाकार है मिस्टर लॉरेंस लूइस इनका बहुत अच्छा ग्रूप है उनके साथ तकरिबन मने 6-7 साल जो शोस किये और उनके साथ आज भी अच्छे रिले कि कही एक फ्रिलांसमर करना चाहिए जैसे हमारी इंडिस्टी में नाकपुर में होता है तो वह मैंने सोचा एक मैंने डिसीजन लिया उस दोरान ऐसा लगा कि कही लोग बुलाएंगे नहीं शोस में और ऐसा हुआ नहीं धिरी धिरे वर्क शुरू होते गया और धिरी धिरे के दर्शुगों के लिए होजाए एक बिल्कुल बिल्कुल जातर तो मुझे लोग कहते कि तुम पुराने गाने बहुत अच्छे गाते हो तो एक सारे दर्शुगों के लिए बढ़ा ही प्यारा सा गित कुश्र कुमार का आप सबके लिए तेरी गली में हाता सनम, नगमा वफा का गाता सनम, तुझसे सुनाना जाता सनम, तुने ओसनम ढाए है सितम, तो ये तू भूलना जाना, खत्म बस आज ये दहशत होगी, आज रुसवा तेरी गलियों में मोहबत होगी, मेरी नजरे तो गिला करती है, क्या बात है, और मैं हमेशा ही कहता हूँ कि जब भी मैं किसी का इंटर्वु लेता हूँ तो जितना मज़ा मुझे आता है, उतना सायद आपको नहीं आता हूँ, तो जब भी मौका मिले इन कलाकारों को लाइव सुनने का, तो ज़रूर लाइव सुनी, एक बहुत ही अलग दुनिया है, मैं कहूंगा हमारे नागपुर की छोटी सी इंडस्ट्री है, लेकिन बहुत सारे कलाकार है, अब तक का experience कैसा रहा है, अगर मैं पूछे तो, काफी अच्छा experience रहा है, हर रोस नएने लोगों से मुलाकात होती है, सिंगर से मुलाकात होती है, जो अभी ट्रेंड चल रहा है, event industry जो हमारे नाखपूर में है काफी सारे event manager से मुलाकात होती है काफी सारे लोगे जो अच्छा support करते हैं कहते हैं कि आप अच्छा work कर रहे हो और इस event field में मुझे लाने वाले जो है नाखपूर के हमारे बहुत अच्छे शक्स है Mr. Ajaz Khan जो एक बहुत stand-up comedian है अच्छे celebrity हमारे नाखपूर से उनका बहुत बड़ा योगदान रहा क्योंकि एक orchestra field एक अलग होता है और event industry एक अलग होती है तो मेरे किच्छा थी जब मैं लोग के events जा जाके देखता था कि lights है, trust है अच्छा crowd है मुझे इसा लगता कहिना कही जाके कि उस platform पे मुझे भी जाके work करना चाहिए तो मैंने ऐसी उनसे कहा कि मुझे इस field से निकल के उस field में work करना है तो उनका बहुत अच्छा support रहा आज भी बहुत अच्छा support करते है उनके साथ काफी सारे shows किये मैंने लोकमत सखी मंच के shows किये बिरला गोल्ड के shows किये मैंने उनके साथ corporate sector में ज़्यादा उनके साथ work किया है मैंने बहुत अच्छे comedian है उनका बहुत अच्छा support रहा है मुझे इस event field में लानी के लिए मैं काऊँगा जैसे की बात की तुमने ओर्केस्ट्रा और इवेंट्स में बहुत बड़ा difference होता हूँ major difference क्या लगता तुमको ओर्केस्ट्रा और इवेंट्स वाले shows में ओर्केस्ट्रा फिल आज भी लोग उसे पसंद करते मगर जो हमारे मैं दर्शकों से भी यह कहना चाहता हूँ और हमारे जितने भी जो मैं हमारे साथ ही कलाकार है उनसे भी कि तो उस वक्त भी अज्वसक्त ह disgrace कि हम लोगों ने में पस्याख करके जिन में कुछलग से टैलेंड था reference उन लोगों के साथ चैलेन तो तो बबाद से हुलत हुआ है तो अगर अगर ऑप्डेट होगे तो वर्क रहे गा कि जैसे orchestra field होगी, आज भी लोग सुनते हैं, आज भी उसका एक crowd है, आज भी उसका एक अलग वरग है, जो orchestra सुनते हैं, लेकिन आज जिस तरह से train चल रहा है कि event industry, तो कही ना कही लोग का देखने का नजर एक थोड़ा सा अलग हो गया है, जहाँ crowd भी उसका change होता है, तो लोग आज कल, जैसे हमारा नाकपुर में two-piece band, three-piece band, four-piece band चलते हैं, आज कल नए concepts आगे, DJ-based band भी आ गया, तो लोग इसकी वज़े से orchestra field को थोड़ा सा लोग कम देखते हैं, कोई भी कहते हैं, अगर client भी कहते हैं, event managers भी कहते हैं, तो वो कहते हैं, कि हमें band चाहिए, और artist लोग जो है, मैं ऐसा नहीं कहता, कि artist लोग बुरे हैं, मगर धीरे धीरे अगर हर कोई update होगा, तो सब के पास काम होगा, मैं कहूँगा, अपडेट की बात कहीं, स्मित ने, तो majorly तुमने खुद में क्या change लाया है, और केस्टा से events में जबाया है, काम तो सेम ही है, गाना है, ले event manager से मुलाकात हुई, तो जो wearing से लेके, body language से लेके, हर एक चीज में काफी सारा बदलाव आया, लोगों से बात कैसे करना चाहिए, इंटरेक्शन कैसे करना चाहिए, तो अगर dance number हम गा रहे है, तो लोगों से इंटरेक्शन कैसा करना चाहिए, लोगों को नचाना कैसा है, यह सबसे जाए और काफी सारे event managers है, जैसे event managers है, जैसे event managers है, हमारे showbis से event managers है, काफी सारे event managers है, उन्होंने जो support किया, कि Smith तू कर सकता है, तो एक difference होता है, कि orchestra में जैसे हम गाते है, तो एक stand mic लेके, हम जैसे गायरे perform कर रहे हुए, लिकिन जब event industry में, event में जब work करते है, तो सारे crowd से लेके, सारे चीजों से लेके, हमें update रहना होता है, लोगों से interaction करना पड़ता है, बात करनी पड़ती है, तो यह सारी चीज़े मुझे यहाँ पी आके सिकने को ज़्यादा मिली है, कई सारे singers को तुम सुनते होगे, तो कौन से वो singers से जिनने तुम follow करते हों, ज जब मेरी journey स्टार्ट हुई, तो मैं सबसे ज़्यादा अगर orchestra field की बात करूँ, तो सबसे ज़्यादा मैं गाता था मोहमद रफिसाप की गाने, और अगर आज जो मुझे इवेंट्स मैनेजर हो गए, या फिर मुझे जो लोग क्लाइंट जो बुलाते है, तो multipurpose के नाम से यह जो नहीं चीजियों करने मज़ा आती है, और सबसे आदा मैं पहले लाइक करता था सोनु निगम जी को, उनके सबसे आदा गाने मुझे पसंदे, तो उनका फिर कोई गाना सुना था जो तुम्हारा फेवरेट और जो तुम हर शो में जरू गाते हो, तो ऐसा कोई गाना मैं सबसे आदा उनका एक भौती एक उनका अलबम का सौंग है, तुझे लागे ना नजरिया, तुझे लागे ना नजरिया क्या बात है? क्या बात है मैं यह कहूंगा कि कई सारे बड़े-बड़े लोगों के साथ शोस करने का मौका मिला हुआ तो सबसे यादगार शो जो है वो कौन सा रहा तुम्हारा अगर पूछा जाएए सवाल मने काफी सारे आर्टीस लोग के साथ काम किया है सेलिबीटियोस के साथ काम किया सारे काम पाट हुदासवन 10 के एक रिनी चंद्रा जी थी उनके साथ मुझे स्टेश शेयर करने का मौका मिला देन उसके बाद सुनिल पाल जी है ग्रेट इंडियन लाफ्टर चैलेंज में थे उनके पास एक राजायन रैंचो करके एक थे जो मंकी के साथ अपना एक्ट प् करें तो सबस्यादा मजा है रिनी चंद्रा जी के साथ मैंने फ्सक्राइब किया था उनके साथ काफ्जा मजा है आज लोग प्रोजेक्ट शुरू है जिनके जो हम बाद में उसको रिलेस करेंगे तो लोगों तक वह पहुंचे और लोग जैसे यही मुकाम है मेरा यही एक सपना है कि यह इसी को आगे करते करें जितने मैनस होगे इस म्यूजिक लोगों तक मेरे सॉंग्स लोगे घरों तक मेरे सॉंग्स पहुंचे तो उसके लिए बहुत-बहुत सुबकामना है तुम्हें सुमित हमारे विकेभी न्यूस के तरफ से और आशा करते कि तुम्हारे सारे सपने जो पूरे हो जाए आखिरकार तुमने समय निकाला हमारे क्यों हम वो लोगों तक पहुंचा है तो आप मुझे जरूर डीम कर सकते हैं अमोल मंदा अरुण चर्णिकराम से में फेस्बूक इंस्ट्राग्राम दोने पर अवेलेबल हूँ आप मुझे मेसेज कर सकते हैं अपनी कहानी जो है मुझ तो बता सकते हैं और यह प्रोग्रा सबसे खास बात अपना ध्यान रखें देशी कलाकार